मुद मंगलमय संत समाज, KABIR बीजक चिंतन शिविर KABIR आश्रम सकरी में आए हुए इस सभा में विराजमान भाइयों बहनों, साध्वी बहनों, कई दिनों से चर्चा हो रही है। आज उन्नीस उन्नीसवां दिवस है। बीजक के साखी प्रकरण पर चर्चा चल रही है। साखी का अर्थ ही होता है साक्षी। साक्षी मतलब होता है देखने वाला, समझने वाला, अनुभव करने वाला। साक्षी मतलब जो देख रहा है। वो साक्षी कहाँ बैठा है? सबके दिल में बैठे हैं, आप ही देख रहे हैं, आप ही साक्षी हैं ये दुनिया का। इस पर चर्चा चल रही है। पिछले मीटिंग में ये चर्चा हुई। साहेब अपना नाम लेकर के कहते हैं, मैं जो कहता हूँ सत्य कहता हूँ। आपको विश्वास ना हो तो अपने हृदय में विचार करके देख लीजिए, खुद विचार लीजिए, मेरी बात सत्य है कि असत्य है, आपको पता चल जाएगा। और ढंग से ना समझो, चित्त दे समझे नहीं, चित्त लगा करके ढंग से ना सुनो ना समझो, तो इसमें हमारा क्या दोष है? या हमारे जैसे और बहुत से उपदेशक हैं, उनकी बातों को ध्यान लगा करके ना सुनो तो उनका क्या दोष है? उनका कोई दोष नहीं है। इसलिए यहाँ पर श्रोताओं को भी कहा है और वक्ता को भी कहते हैं आगे, जो तू साचा वाणिया। वाणिया ज्ञान का व्यापारी है, सत्संग का व्यापारी है, अपना सत्संग दिखाते हो, बोलते हो तो सही बात कहो। आओ, पहले श्रोता को कहते हैं तुम सही बात सुनो, फिर अब वक्ता को कहते हैं सही बात कहो, लल्लू चप्पू वाली बात मत कहो। और उसके अब कुछ बोलते हो उसके पहले अंदर में झाड़ू लगा लो, पहले अपने अंदर की सफाई करो, उसके बाद दूसरे को सफाई की बात बताना। खुद ही गंदे हो दूसरे को कहोगे तो उसका प्रभाव नहीं पड़ेगा। और बाद में ये प्रकृति का जो then है कि जो शरीर मिला हुआ है, शरीर मिला है तो शरीर के साथ में बहुत से संस्कार भी हैं, आदत भी हैं। इसमें खास आदत बनाते हैं हमारे पांच ज्ञान इंद्रियां, और ये आग है। शरीर तो महानश्वर है बिल्कुल, किंतु स्थूल मरती पे सूक्ष्म न मरती। हमारे श्री ज्ञान श्री निर्मल साहब जी ने कहा है, स्थूल शरीर नाश हो जाता है किंतु जो सूक्ष्म शरीर है उसको नाश करना बड़ा मुश्किल है। वो नाश कैसे होता है? वो नाश होता है ज्ञान और वैराग से। ज्ञान और वैराग की अग्नि लगनी चाहिए, किंतु उसकी जगह पे हम वासनाओं की अग्नि लगाते हैं, मनोविकार की अग्नि लगाते हैं। और इसमें जो बड़ा होशियार होता है, चालाक होता है, वह आदमी उस आग में जल रहा है। और जो सामान्य साधक होता है, सामान्य भगत भगत होता है, बिल्कुल निश्चल आदमी होता है, वह आदमी अपने आप को तार लेता है। और निश्चल आदमी में पक्षपात नहीं होता है, पक्षपात नहीं होता है। बरसात में जैसे श्रावण के महीना में बरसात होती है, और बरसात होती है तो उसमें पूरे वातावरण ठंडा हो जाता है, बूंद पड़ता है। ऐसे ही जगह जगह एक से एक भागवत, कहीं कथा, कहीं चौमासा, ये सब हो रहा है। बहुत से लोग प्रभावित होकर के उस कथा में उपस्थित भी होते हैं, जाते भी हैं, सुनते भी हैं, किंतु सुनते तो हैं किंतु उसको अंदर में धारण करते नहीं। और ऐसे लोगों को भी साहेब ने संकेत किया है। और फिर आगे की अब साखी साहेब बहुत ही सुंदर ढंग से कहे हैं। ढिग बूढ़ा उतरा, साखी नंबर है 78, आज इस पर चर्चा होगी आगे। ढिग बूढ़ा उतरा नहीं याही अंदेशा मोहि, सलिल मोह की धार में क्या निंदर आई तो। साहेब कहते हैं ढीग मतलब होता है, आगे भी पढ़ा है, ढीग मतलब ढिग ढिग दिन ही आग, ढिग ढिग मतलब नजीक नजीक, बिल्कुल आपके पास पास में ही। तो यहाँ पर ढीग मतलब बिल्कुल किनारे, उतरा नहीं। यहाँ पर है एक नदी है, नदी में सब कोई बह रहे हैं, सब कोई नदी में निकल रहे हैं। और एक कोई ऐसा देखा होगा साहब सामने कि एक आदमी बिल्कुल नदी तो पार कर गया, अब आखिरी में जहां निकलने का जगह है, जहां पर उसको निकल जाना चाहिए नदी पार करके, वहीं पर वो डूब गया, वहीं पर वो डूब गया।
उतरा नहीं, या ही अंदेशा मोह। साहब कहते हैं ये जो आखिरी में बिल्कुल जहां निकलने की जगह है वहीं पर डूब गए, तो ये देख करके मुझे बड़ा अंदेशा होता है, बड़ी शंका होती है, बड़ी चिंता होती है तेरे लिए, शक होता है, कैसे तुमने आखिरी में डूब गए भैया, पूरा तो निकल गए। अभी कहाँ पर हम लोग गोता खा रहे हैं नदी में, ये जन्म मरण के चक्कर में सब कोई गोता खा रहे हैं, नदी में बह रहे हैं। एक जन्म से दूसरा जन्म, तीसरा जन्म, कभी बिल्कुल मानवेतर खानी में गए होंगे, कभी भैंसा बने होंगे, गधा बने होंगे, शेर बने होंगे, भालू, मच्छर, मक्खी, पता नहीं क्या क्या बने होंगे। और उसको को उसको पार करके कहाँ आ गए हम लोग? मनुष्य के शरीर में आ गए। यही है, मनुष्य के शरीर में आ गए। और मनुष्य के शरीर में ही पार हो सकते हो और कोई दूसरा रास्ता नहीं है। रास्ता बिल्कुल निकट आ गए हो। किसके निकट आ गए हो? कल्याण के निकट आ गए। जब ये साखी प्रकरण चालू करते हैं साहेब, तो पहले ही साखी में चर्चा हो गई है। क्या है? जहिया जन्म मुक्ता हता तहिया हता ना कोई। ये जहिया जन्म मुक्त, ये जन्म मुक्त मतलब मोक्ष भूमिका। मोक्ष भूमिका क्या है? ये मनुष्य का शरीर। मोक्ष भूमिका में आकर के भी आदमी यहाँ मुक्ति का काम नहीं कर पाया। कारण छठी तुम्हारी हौ जगह। ये छठे नंबर का जो मनोवृत्ति है वो आपको उसके अहंकार कर लिया, मैं बहुत जानता हूँ, बहुत देखता हूँ, बहुत सब कुछ समझता हूँ। अब अहंकार कर करके जान जान, अहंकार करना मतलब जान जान करके, विषयों को जान जान करके हम विषयों में लिप्त होते चले जाते हैं और वहाँ से बच पाते नहीं हैं। वैसे बच्चा जन्म लेता है तब कोई विकार नहीं होता है उसके पास, न काम है, न क्रोध है, न लोभ है, न मोह है। अज्ञानता है वो अलग चीज है, अज्ञानता अलग है। किंतु यहाँ भी काम, क्रोध, लोभ, मोह कब तैयार होता है? जब मन तैयार होता है। क्योंकि ये मनोविकार है, क्योंकि ये मनोविकार है। और मन तैयार होगा तब वो फलता है। जैसे पेड़ होता है तो पेड़ बीज डालते दो पत्ती होते ही फल जाता है क्या? नहीं, थोड़ा लंबा उसको समय लगता है। उसको भी प्रौढ़ होने में, पेड़ को भी प्रौढ़ होने में, सशक्त होने में समय लगता है। ऐसे ही ये जीवन जब धारण करते हैं तो इसको भी सशक्त होने में समय लगता है। सबसे शुरू में किस विषय को ग्रहण करता है बच्चा, जानते हो? जीभ का विषय, खाने का विषय। जन्म लेते ही मां का स्तन पकड़ता है।
खाने के। वो बच्चा चार छः महीना का हो गया, साल भर का हो गया, तो भी कोई भी वस्तु दो उसको तो मुंह में ही डालेगा। हाथ और मुंह का भी बड़ा संबंध है। वो बच्चा कुछ भी पकड़ेगा और कहां पर मुंह है बताना नहीं पड़ता है, ये तेरा मुंह है क्या, बस पकड़ता है मुंह में डालता। क्यों? एक विषय को जानता है, जन्म लेते ही एक विषय का अनुभव करता है, क्या है का? खाने का, स्वाद का। और जैसे जैसे पेड़, जैसे पेड़ होता है बड़ा होता जाता है, दो पत्ते का, चार पत्ते का, फिर और नार बियार वाला है तो नार बियार इधर उधर पूरा फैल जाता है। और जब समय आता है तब उसमें फल लगता है। ऐसे ही ये शरीर जब प्रौढ़ हो जाता है, हर इंद्रियां मजबूत हो जाती, हर इंद्रियां बिल्कुल अपना काम करने लग जाता है, तब पांचों विषय का उसके अंदर में जो जानकारी है, यहीं से फिर क्या होता है, बंधन बनना चालू होता है। ये शुरू साखी में हम लोग चर्चा कराएं, वही बात यहाँ है। मनुष्य का शरीर मिला ये क्या? पार होने के लिए। नदी हम बह रहे थे अनादिकाल से ये भव चक्र में, इसी को तो भव चक्र कहते हैं, भव सागर कहते हैं। सागर, सागर का ओर छोर कहीं पता चलता नहीं, वहां पानी का ओर छोर पता नहीं चले। आपकी दृष्टि है अमुक दूर तक देखने की है, ज्यादा से ज्यादा आकाश को देखते हो तो पांच सात दस किलोमीटर तक देख लोगे, हवाई जहाज उड़ता है उसको, किंतु जिस रूप में उड़ रहा है उस रूप में नहीं देख सकते। धीरे धीरे उसके आकार छोटा होता चला जाता है। हमारी दृष्टि इतनी है और सागर कितना हजारों किलोमीटर का सागर है, कैसे देख पाओगे? ऐसे ही ये भव सागर क्या है, वर्तमान समय को हम देख पा रहे हैं, वर्तमान समय को देख पा रहे हैं। इसके पहले पता नहीं कितने सागर में गोता लगाए हैं, कोई दिखता है आज? देख पाओगे? नहीं। किंतु एक दृष्टि से देख लोगे, वो कौन सी दृष्टि है? इस चक्षु से तो नहीं देख सकते, किंतु प्रज्ञा चक्षु हमारे पास है। प्रज्ञा मतलब ज्ञान के चक्षु। ज्ञान का चक्षु कौन है? विवेक और विचार। उससे जब विचारते हैं तब पता चलता है, पता नहीं कितने जन्म तक हम गोता खाते खाते आए हैं। कल ही मैं भगवान बुद्ध के एक कहावत है, उसकी वाणी है, उसके मैंने पेश किया था कि भगवान बुद्ध कहते हैं, अनंत काल के जीवन में हमने इतना रोया है, इतना रोया है, इतना आंसू बहाया है कि समुद्र का पानी भी कम पड़ जाए, अब कितना रोए होंगे, कितना जन्म लिए होंगे, आप सोच सकते। वहां से बचने के लिए कहाँ आए? मनुष्य के शरीर में आए। और साहब कहते हैं डिग बूढ़ा उतरा नहीं, यहां आकर के उतरना चाहिए था तो उतर नहीं पाए। हमारे महात्मा लोग एक उदाहरण दिया करते, सुने भी होंगे, सब पुराने भगत लोग हो, सब कोई सत्संगी भी हो, सुने भी होंगे। फिर भी प्रसंगानुकूल मैं उस बात को आपके सामने फिर से रख रहा हूं। कहा जाता है कि एक बहुत बड़ा परकोटा था, ऐसी किला घेरा, और उसमें एक ही दरवाजा था, एक ही दरवाजा था। वहां एक अंधा आदमी रहता था उस किला में, और बहुत से लोग रहते थे, किंतु अंधा आदमी भी वहां रहता था। उसको मन हुआ कि इस किले से बाहर मैं जाऊं, किले से बाहर जाऊं। तब किसी को पूछा रास्ता, भैया ये किले से निकलने का रास्ता कहाँ है? अब अंधा को पकड़ के कौन वहां तक ले जाए, इतना आदमी के पास कहाँ समय है। उसने कह दिया ऐसा करो, ये दीवार को छूते छूते जाओ, दीवार को छूते छूते जाओ, जहां खाली जगह मिलेगा निकल जाना, वो रास्ता है। ऐसे ही तो बताया जाता है ना, बताने वाला कोई गलत बताया नहीं, सही बताया है। अब क्या किया, वो गया और कहा जाता है कि वो अंधे आदमी के सिर में थोड़ी खुजली हो गई थी। कई बार खुजली नहीं हुआ है तो भी कई बार खुजला जाता है इसे, कोई जरूरी नहीं है कि खुजली हो तभी खुजलाए, ये खुजली तो कहीं भी उठ जाता है ना, एक एक शरीर में, कभी पीठ में खुजली, कभी जांग में खुजली, कभी हाथ में खुजली, कभी पेट में खुजली, कहीं भी उठ जाता है, सिर में उसके हो गया था। महात्मा लोग कहते हैं, अब एक घटना है कि कहानी है, जो भी हो, किंतु बातें बहुत सुंदर है कि जैसे दरवाजा के पास आता था वो सिर को खुजला, चलना बंद नहीं करता था, चलना बंद नहीं करता था, दोनों हाथ से ऐसे ऐसे खुजलाना, एक हाथ से ऐसे छूते हुए जाए तो ठीक है, किंतु दोनों हाथ से खुजलाना, जैसे दरवाजा के पास आता था और खुजलाना चालू कर देता था, फिर चलना तो चालू है, दरवाजा फिर छूट गया। अब फिर छूट गया तो फिर जितना बड़ा किला है उतना बड़ा किला को फिर घूमना पड़ेगा। साहब यहां कह रहे हैं भूल भटक नर फिर घट आया, भूल भटक करके ये मनुष्य के शरीर में आए हो और यहां आकर के वही फिर खुजलाना चालू हो गए। जैसे दरवाजा तो है ही, दरवाजा के पास आकर के जैसे वो अंधा आदमी, अंधा भिखारी वहां खुजलाने लगे, हम लोग भी यही तो खुजला रहे हैं। हो, दुनिया का और कोई प्राणी धन दौलत इकट्ठा नहीं करता है, किंतु हम लोग खुजला रहे हैं, उसकी भी बड़ी खुजली है।
अरे सबसे ज्यादा खुजली तो यही धन दौलते का है, क्योंकि वो जीवन जीना है ना, जीवन जीना है, वो जरूरत वाली चीजें हैं। और जरूरत वाली चीजें में अनुभव नहीं होता है कि कितना रखना चाहिए कितना नहीं रखना चाहिए। एक अनुभव होता है, आज कितने लोग हैं, 10 लोग हैं, तो 10 लोग हैं, देख भैया बचना नहीं चाहिए इतना बनाना, उसका अनुभव तो होता, उसका गणित हमारे पास है कि कितना भोजन बनाना चाहिए। अब कोई 50 आदमी का भोजन बना दे तो बर्बाद होगा कि नहीं होगा, उसका अनुभव होता है, किंतु जीवन का अनुभव नहीं होता है। अब कहाँ कहाँ खुजलाते हैं, पांचों विषयों की खुजली है, धन दौलत की खुजली है, मान प्रतिष्ठा की खुजली है, बहुत से खुजली है। उसी खुजली में गोता खाते खाते हम फिर से डूब गए। साहब यहाँ कह रहे हैं, ढिग बूढ़ा उतरा नहीं, नजीक में आ करके आपको उतर जाना चाहिए था, किंतु उतर नहीं गए, बल्कि क्या हो गया, बूढ़ा, बूढ़ गए, डूब गए। और यहीं से संस्कार बनता है। मनुष्य का जीवन ये संस्कार की भूमिका है। कोई भी दूसरा प्राणी अपने स्वभाव के, स्वभाव मतलब होता है प्रकृति के द्वारा जो उसके लिए कहा, उसके लिए नियमित है, एक नियम है हर प्राणी के साथ में, उसको स्वभाव कहते हैं। और स्वभाव कभी चेंज होता नहीं है। कुकुर को हजार शिक्षा दो, देख अब भौंकना मत, हम्म। फिर भी कोई दूसरा आ जाएगा, चाहे उसका गुरु ही क्यों ना आए, वो भौंकेगा। क्यों भौंकेगा? उसका स्वभाव है। और स्वभाव के लिए शिक्षा की जरूरत नहीं पड़ती है, कहीं शिक्षा की जरूरत नहीं पड़ती स्वभाव के लिए। अब आदमी को एक एक चीज की शिक्षा की जरूरत है आदमी को। क्यों? क्योंकि यहां हम सीख भी सकते हैं और छोड़ भी सकते हैं। मनुष्य का शरीर, अ, गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, स्वर्ग नर्क अपवर्ग निसेनी। ये क्या है? निसेनी है। निसेनी समझ के ना, यही भाषा है। निसेनी सीढ़ी, हम्म। ऊपर जाओ तब भी सीढ़ी चाहिए, नीचे उतरो तब भी सीढ़ी चाहिए। तो मनुष्य का जीवन यही है कि नीचे भी आ सकते हैं और ऊपर भी जा सकते हैं, ये सीढ़ी है। ऐसी सीढ़ी से आदमी को पार होना चाहिए, किंतु पार नहीं होता। अब साहब कह रहे हैं यहाँ, मोह अंदेशा, या ही अंदेशा मोह, ये तुम्हारी परिस्थिति को देख करके मुझे बड़ा अंदेशा लगता है। अंदेशा का अर्थ होता है सोच, चिंता।
या उसमें शक होता है। जो शक मतलब होता है कि शंका, हम्म, शंका होती है, शक होता है कि कैसे तुम डूब गए भैया, इतना विवेकशील प्राणी होते हुए भी हम डूब जाते हैं। और जितना अत्याचार आदमी करता है उतना और कोई दूसरा प्राणी नहीं करता, उतना कोई प्राणी नहीं करता। श्री ज्ञान साहेब जी एक बहुत अच्छी बात कहा करते थे, एक उदाहरण देते थे कि जल का, जल को कौन साफ करता है? मछली, मेढक, ये सब उसको साफ करता है। जल में गंदगी हो आप थूक दो तुरंत, देखो मछली आकर के गटाक से उसको कर देगा। और बाहर की गंदगी को कौन साफ करता है? ये कुत्ता है और सुअर है और ये कागड़ा वगैरह जो है, कौवा वगैरह, ये सब गंदगी को वो साफ करता है। आदमी इतना खतरनाक आदमी है, ये जो सुअर को भी खा जाता है, कुत्ते को भी खा जाता है, मछली को भी खा जाता है, मेढक को भी खा जाता है। सबसे बड़ा सुअर कौन है? आदमी। सबसे बड़ा सुअर, वो जिस सुअर को हम सुअर कह रहे हैं वो तो अपने स्वभाव के अनुसार है, किंतु आदमी स्वभाव के अनुसार नहीं है, विचार के अनुसार अपना जीवन जीता है। जहां जहां मनोविकार आएगा वहां वहां उसकी करनी दूसरी, मनोभावना के अनुसार आदमी का जीवन बनता है। इसलिए जिसका जिसका विचार जैसा है वैसा ही हो जाता है, जिसका विचार जैसा है वैसे हो जाता है। और विचार जैसे करोगे वैसे धीरे धीरे करने लग जाओगे। ये विचार धीरे धीरे कब प्रौढ़ होता है और कब अपने को उस क्षेत्र में ले जाता है पता नहीं चलता। एक गुजरात में एक घटना घटी, सौराष्ट्र की घटना है। एक गांव में जैसे भैंस भैंस नहीं होता है गली, तो एक विट्ठल नाम का लड़का अपने चौरा में बैठ करके ऐसे दातोन वो चाबा करते थे। आजकल बहुत लोग हैं दातोन वहीं चौरा में बैठ करके कुल्ला उल्ला करेंगे, वहीं सारी गंदगी गली में बहाएंगे। तो उसका जो घर पड़ता था गांव के आखिरी में, गांव के आखिरी में, तो उधर से भैंस ऐसे निकलती थी, कई ठो भैंस उसके गली से, उसके घर के होकर। अब वहीं वो दांतों ऐसे चापते चापते वो सोचता है, सोचता क्या है। और वो भैंस की सींग कैसे थी, इतना बड़ा ऐसे कई को। और गुजरात में तो गाय बैल के भी सींग बड़े बड़े, इतने बड़े बड़े होते हैं। यहाँ तो सींग तो इतने बड़े बड़े होते, वहाँ के बड़े बड़े। और वो जो भैंस जो कह रहा हूँ उसके सींग इतना ऐसा गोल करके ऐसा दोनों ऐसा सींग बना था, मतलब बीच में ऐसे गोल जैसे था। अब वो सोचता है वहीं बैठे बैठे, कई दिन सोचे, ये जो सींग है भैंस के सींग इतना है, इसमें मैं घुस जाऊं तो कैसा होगा।
वो जो सींग ऐसे है <laughs> और वो सोचता है इसमें मैं घुसूं तो क्या होगा, इसमें घुसूं तो क्या होगा। ऐसे सोचते सोचते कई दिन महीनों बेचारा वो वहीं बैठे, और जैसे वो दातून के लिए बैठा रहता है उसी समय भैंस का उधर से जाने का होता था। अब एक दिन वो सोचा, बड़ा बल किया, वो किया, हिम्मत किया। हिम्मत क्या किया कि देखो अब, अब कितने दिन तक सोचता रहूंगा, चलो ना उसमें घुस करके देखता हूं। भैंस को पुचकारा, भैंस को पुचकारा, भैंस जल्दी रुक भी जाती है। हाँ, गाय है और कुछ है वो तो सटाक से भग जाएगा, किंतु भैंस रुक गया, रुक गई। और वहीं चावरा से ही धीरे से ऐसे उसमें घुस गया। अब घुस गया उसमें, दोनों सींग में वो फंस गए। अब फंस गए, फिर भैंस फिर, फिर चलने लग गई भैंस। अब भैंस चलने लगा, अब धीरे धीरे भैंस को भार लगा। शुरू में तो कुछ नहीं हुआ, किंतु थोड़े दूर गया मैदान में और भैंस को भार लग गए। अब भार लग गई तो भैंस भड़क गई। फिर अब वो झझकना नहीं कहते जिसको इधर, हाँ, भड़क गई भैंस। अब वो फिर दौड़ना चालू किया, ऐसे ऐसे सिर को हिलाना किया। अब वो आदमी जो विट्ठल है उसमें फंस गया। किसमें फंस गया? वो सींग में। गांव के लोग दौड़े, दौड़ो रे, दौड़ो रे, बचाओ रे। वो चिल्लाया भी, वो भी चिल्लाया। बहुत लोग इकट्ठे हुए। तो दो भैंस वाला, तो लोगों ने कहा कि जिस किसी प्रकार से भैंस को पकड़ा रस्सी से और उसको नीचे पटका। अब निकाला कैसे जाए, निकाला कैसे जाए? तो भैंस वाला भी आ गया। देख मेरे, कई लोगों ने कहा भैंस के सींग को काट दो तो जल्दी से ये निकल। तो भैंस का जो मालिक था कहा देखो मेरे भैंस को कुछ होना नहीं चाहिए, हम्म, उसके सींग विंग को काटने नहीं दो, यही इसकी शोभा है भैंस के, हम्म, वो काटने न दे। और जो विट्ठल के माँ बाप है वो कहते हैं कि देख मेरे लड़के को कुछ भी होगा तेरे भैंस को केस करूंगा तेरे ऊपर। और जिस किसी प्रकार से उसको संक्षेप में कहता हूँ, बड़ा लंबा कहानी है, संक्षेप यह है, उसको जिस किसी प्रकार से निकाला गया, पुचकार करके और कुछ करके वो आदमी को निकाला और निकाल करके सुस्ताया, वो विट्ठल बैठा। तो गांव का जो सरपंच था, बड़ा आदमी, वो उसको पूछता है, अरे अनाड़ी, ये भैंस के सींग में घुसने के पहले सोचना तो चाहिए था तेरे को। तो विट्ठल कहता है सोचा था मैंने, हम्म, सोचा था। क्या अच्छा कैसे सोचा था? क्या छह छह महीना तक सोचा था, एक दो दिन थोड़े सोचा हूं। छह छह महीना तक सोचा और कहां गया वो भैंस के सींग में घुस गए। यही दशा हमारी है।
कोई भी हम काम करते हैं तो एकाएक नहीं करते हैं, सोचते हैं। जिसको चोरी करना होता है क्या नहीं सोचता है क्या? है? जिसको लफड़ाबाजी करना है वो नहीं सोचता है क्या? जिसको और कुछ किसी के धन को हड़पना है वो नहीं सोचता है क्या? भाई भतीजे वाद में पढ़ करके भाई के हक को मारते हैं, भतीजे के हक को मारते हैं, वो नहीं सोचता है क्या? सब सोचते हैं, किंतु क्या सोचते हैं? वही सींग में भराने वाली बात सोचते हैं, वहां से निकलने वाली बात सोचते नहीं है। अब यहां साहिब कह रहे हैं, ठीक बूढ़ा उतरा नहीं, मनुष्य का शरीर पाए हो, बड़ा विवेकशील प्राणी है ये, सोच समझ के ये खानी है, इसमें आकर के नहीं सोचा। और यहाँ पर उतरने की जगह, उबरने की जगह तुम और डूबते जा रहे हो। और इसलिए कहा जाता है कर्म भूमिका है कि दुनिया के और कोई प्राणी कुछ भी नहीं कर सकता है, आदमी ऐसा प्राणी है जो पैदा करता है। अन्न वगैरह, खेती वगैरह कौन पैदा करता है? आदमी। हाथी चाहे जितना खा ले, एक कंकड़ पैदा नहीं करता है वो। इतना बड़ा एक फल तहस नहस करेगा वो, किंतु पैदा कुछ नहीं कर। पक्षी है, रात दिन वो दाना चुग रहा है, किंतु पक्षी अपने लिए दाना पैदा नहीं कर। आदमी एक ऐसा प्राणी है, खुद खाता है, औरों को खिलाता है, खुद बढ़िया रहता है, सारे संसार को बढ़िया। अब आदमी जब बिगड़ बिगड़ जाए तो पूरी दुनिया के लिए आज आफत है आदमी। ये जितने बम बना है, एटम बम बना है, मिसाइल बना है, टैंक बना है, किसके लिए बना है? आदमी को मारने के लिए। अणु बम, परमाणु बम, जो कुछ भी बम बना है, और लाखों नहीं खरबों खरबों रुपया जिसमें दुनिया का बर्बाद हो रहा है, वो किसके लिए है? आदमी के लिए। आदमी को मारने के लिए इतना सब आयोजन करना पड़ रहा है, और दूसरा प्राणी ऐसे करता है क्या? नहीं। यहां आकर के कल्याण, उतरना मतलब अब क्या है? उबरना मतलब कल्याण करना। यहां आकर के अपना कल्याण करना चाहिए था, किंतु आदमी कल्याण ना करके और बहुत से इसमें अपने आ, कल्याण से दूर होता चला जा रहा है। इसलिए साहब कहते हैं मुझे अंदेशा लगता है, बड़ी शंका होती है, तुम विवेक भूमिका में आए हो कि नरक भूमिका में आए हो? यहां तुमको ज्ञानी कहा जाए कि अज्ञानी कहा जाए? मनुष्य का जीवन सबसे श्रेष्ठ कहा जाए कि सबसे नाकामा कहा जाए? क्या कहा जाए?
दुनिया के लिए जो आफत आज बना हुआ है वो किसके लिए है? ये आदमी से ही, इसलिए हर प्राणी आदमी से डरता है। आओ, पक्षी भी डरता है, शेर भी डरता है, हाथी भी डरता है, ये मछली, मछली वगैरह भी पानी में चला जाए तो वो भी डरता है। सभी तो डर रहे हैं आदमी से। सांप बिच्छू सब आदमी से डरता है, इतना खतरनाक प्राणी है। और दूसरी तरफ आदमी जैसा और कोई और कोई प्राणी नहीं, इतना दयालु, इतना कृपालु, इतना क्षमालु, दुनिया को पालन करने वाला पालनहार आदमी ही है। दोनों है। तो हमको आदमी है तो आदमी बन करके रहना चाहिए। अच्छा, ये क्यों गड़बड़ होता है, इसका कारण क्या है? साहेब अब कारण बता रहे हैं। सलील धार नदिया बहे, हे, सलील मोह की धार में, मोह की धारा बह रही है। सलील मतलब होता है धारा, शरीर मतलब धारा, और सलील मतलब पानी भी होता है, पानी, सलील मतलब पानी होता है। ये कौन सा पानी है? मोह रूपी पानी का धार बह रहा है, इतना तीव्र बह रहा है कि पूछो मत। अब मोह किसके साथ में होता है? यहां मोह का अर्थ है जितने भी मनोविकार, खाली एक काम, क्रोध, लोभ, मोह, राग, द्वेष, खाली मोह इसलिए खाली मोहेज भर है ऐसा नहीं, लोभ भी उसमें आ गया। धन के प्रति जो आसक्ति होती है उसको लोभ कहते हैं, और प्राणी, प्राणियों के प्रति जो आकर्षण होता है उसको मोह कहते हैं, और गुरु के प्रति जो आसक्ति भाव होता है उसको क्या कहते हैं? आस्था कहते हैं, भक्ति कहते हैं। सबका अलग अलग। और विषयों के प्रति होता है उसको क्या कहते हैं? वासना कहते हैं। और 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 की चाहना बढ़ती है उसको क्या कहते हैं? तृष्णा कहते हैं। ये सब वही है, यही इसकी धारा है। साहेब कहते हैं ये जैसे पानी की धारा में उदाहरण है, साहेब नदी में डूब गए, जहां पर उतरना चाहिए वहां पर डूब गए, इसलिए यहां पर सलिल रखा है। धारा किसका? पानी का। किसका पानी है? मोह का पानी। मोह के पानी में ही डूब गया। और साहब के नींदर या आई तो ही क्या तुमको कैसे नींद आ जाती है भैया, इतनी धारा बह रही है उसमें। अज्ञानता की नींद में ये जीव उसमें ले रहा है, अज्ञानता की धारा में ये जीव डूब रहा है। तो यहां पर एक और दूसरा उदाहरण, ये तो मनुष्य जीवन पाने का हुआ, मनुष्य जीवन पाने का हुआ। अब दूसरा उदाहरण ये, कोई बढ़िया घर में जन्म लिया, भगत के घर में जन्म लिया, या महात्मा ही हो गए, समझो ना, महात्मा भी हो गए, बहुत वर्षों तक साधना संयम किया, सब कुछ किया, अब वो आखिरी में घर तरफ चला गया। हम्म, आखिरी में कहाँ चला गया? फिर वही बाल बच्चे को छोड़ करके आए थे, अब खूब घूमे फिरे, खूब इकट्ठा भी किए, आश्रम भी बनाए, सब कुछ किया, अब आखिरी में फिर कहाँ चला गया? फिर वही घर तरफ उसका मुंह चला गया। अरे आखिरी में तुमको कल्याण करना चाहिए था, अब आखिर में फिर से वही मोह माया में डूब गए, तो कल्याण होगा नहीं। इसका मतलब अंदर में दबा होता है। इसलिए गुरुदेव जी KABIR साहब की एक साखी कहा करते थे, साधक तब तक प-, तब तक सावधान रहता है जब तक वो मर नहीं जाता है। आ, KABIR साहब की एक साखी है, सती लहर है, घड़ी बस सूल लहर चार, ऐसा कुछ है कि जो उसमें लड़ने के लिए जाता है वो थोड़े समय के लिए, और सती लहर पहले सती को चीता में जला दिया जाता है, वो सब कुछ। और साधु लहर है जन्म भर, हम्म, पूरे जीवन भर वो विचार विचार करके सावधान हो करके नहीं होगा तो बीच बीच में फिर ये समस्याएं आती हैं। आगे, साखी कहे गहे नहीं, चाल चली नहीं जाए, सलिल धार नदिया बहे, पाव कहाँ ठहराए। वैसे ही क्रम है, उसी के क्रम को साहेब आगे कहते हैं, कोई साखी कहता है। अब यहाँ साखी का अर्थ केवल साखी नहीं है, साखी का अर्थ है जिसको हम दोहा कहते हैं, KABIR साहब ने साखी कहा है, तो साखी का अर्थ साखी नहीं है। यहाँ पर साखी का अर्थ है साखी, दोहा, पद, भजन, शास्त्र, बहुत से आपने याद कर लिया है और उसको कहता भी है, लोगों को सुनाते भी हो, एक से एक भजन सुनाते हो, एक से एक साखी ग्रंथ करते हो, एक से एक प्रवक्ता हो, प्रवक्ता भी एक से एक है। और गहे नहीं, गहे मतलब गहन करना, उसको धारण करना, कहते हो वैसे जिंदगी में होता नहीं है, जैसे कहते हो वैसे आपकी जिंदगी नहीं। आगे चाल चली नहीं जाए, और चाल ढाल भी वैसे नहीं है, चाल भी बिल्कुल विपरीत, चाल भी विपरीत, जो कहते हैं उसके विपरीत है। ये क्यों होता है, इसका भी कारण अब नीचे बता रहे हैं। कारण वही है जो आगे वाली साखी में बताए हैं। क्या? सलिल धार नदिया बहे, ये पानी की नदियां बह रही है। देखो भाई, कई लोग आंख बंद करके सुनते हो, बढ़िया नहीं है, सुनने का वो क्रम नहीं। अरे भाई, प्रत्यक्ष हम आपके सामने बैठे हैं और रूबरू आप लोग सुनने के लिए आए हैं। हाँ, जिस समय कैसेट सुनो घर में, उस समय भले आंख बंद करके सुनते रहो। अब यहाँ प्रत्यक्ष देखने आए हैं तो फिर देखते देखते सुनो ना, तो अच्छा रहेगा। आंख बंद करके सुनोगे तो कब तंद्रा में चले जाओगे पता नहीं चलेगा। टीवी को आंख बंद करके देखते हो कि खोल के देखते हो? खोल के देखते हो ना। अरे अभी चुनाव का समय है, नेता वेता सब आएंगे तो उसको आंख देख के, आंख खोल करके देखोगे कि आ, बंद करके देखो? अरे भाई, हम भी उसी में से हैं। यहाँ सदगुरु KABIR का विचार चल रहा है तो आंख बंद करके आ, सुन सुन तो रहे हो, आपके सुनने में शंका नहीं कर रहा, किंतु सावधान कर रहा हूं कि आंख बंद करोगे तो सारी बातें बंद हो जाएगी। हम्म, सारी बातें, इसलिए खोल करके आप लोग सुनेंगे। यहां साहब कहते हैं सरिल धार नदिया बहे, पानी की धारा नदी में इतना बह रहा, इतना तेज बह रहा है, पांव कहाँ ठहरा है। उसमें इतने तेज धारा है, इतने तेज धारा है, उसमें पांव ठहरता नहीं है। ये कहते हैं और कहते नहीं, उसका एक कारण यहां साहब कह रहे, तेज धार कहीं पर किसी को भी तीव्र इच्छा हुए किसी भी चीज की, तेज इच्छा, वासना की तीव्र इच्छा हुई तो कई बार सुने होंगे अपने ही लड़की के साथ में, अपने ही परिवार वालों के साथ में, अपने ही और सगा संबंधियों के साथ में मर्यादा विपरीत व्यवहार कर लेता है। क्यों? तेज धारा में वो अपने आप को संभालता नहीं। किसी ने कुछ ऐसे कुछ कह दिया, थोड़ी सी बात, उसको विपरीत लो, इतना फन फनाने लग जाता है क्रोध में, इतना फन फनाने लग जाता है तो कई जो मारपीट हो जाती है, मारपीट हो जाती है। अब बहुत से आदमी आज जो जेल में हैं, अधिकतम आदमी, बड़े लोगों की बात नहीं करता हूं, बड़े लोग तो घोटालाबाज हैं, सचमुच वो बड़े आयोजन पूर्वक वो काम करके घोटालेबाज, घोटालेबाज वाला आयोजन करता है। एकाएक घोटाला कर दिया, एकाएक कोई घूस नहीं लेता है, याद रखिए, एकाएक घूस लेता है क्या ना, वो सब कुछ बताएगा अंदर बाहर, तब वो घूस लेगा, वो पकड़ा जाता है तो वो जेल में सड़ रहा है, उसकी बात नहीं करता। सामान्य आदमी, बिल्कुल सहज आदमी, थोड़ी सी कुछ बात में इधर उधर हुई और इतना मारपीट हो गया कि केस अदालत चल गया, अब पकड़ा गए, मार भी डाला। कई लोग अपने औरत को, बच्चे को, पड़ोसियों को, भाई को मार डालते हैं। उसका कारण क्या था? सलील धार नदिया बहे, तेज गुस्सा, तेज गुस्से में क्रोधित होकर के आदमी अपराध कर लेता है। यही तो सलील धार है, यही सलील धार। कहीं पर ऐसे बैठे हो, बैठे हो, वस्तु में कोई ठिकाना नहीं है, सब अरे 10 रुपया का पेन ही हो, किसी घर में गए हो, 10 रुपया के पेन ही हो, बड़ा सुंदर लग रहा है आपको, सुंदर आपको लगना चाहिए बस। इधर देखोगे, उधर देखोगे, ऐसे देखोगे, अब फटाक से उसको जेब में। यही तो, यही तो जैसे कहते हैं वैसे नहीं रहते हैं, उसका कारण है। किंतु एक चीज छत्तीसगढ़ की बड़ी विशेषता है, कहीं भी किसी की भी घर में यदि साधु महात्मा आते हैं तो अपने स्पेशल रूम में ही साधु को रखते हैं। कितना विश्वास है, कितना साधु के ऊपर इतना विश्वास। सब चीज उसका कबाट वबाट मतलब अलमारी वगैरह सब वही है, उसके सारी चीजें हैं, और वहां उसको रखते हैं। और वहीं से कहीं साधु कहीं किसी के जेब को टटोलने लग जाए तब क्या दशा होगी। एक साधु वैसे बड़ौदा में आए थे और एक भगत के यहाँ थे, तो वो बेचारा अपने पेंट में ऐसे कुछ रखा था। आजकल पैसा तो सबके जेब में रहता ही, आखिर जेब काहे के लिए बनाया गया है? कुछ रखने के लिए तो बनाया गया है जेब। आखिर माया ना हो जेब में तो फिर किस काम का, माया तो होगी। और वो आदमी इधर कुछ देखा और लोग सब दूसरे काम में लगे थे, वो अपने काम में लग गए। उसके जेब से पैसा निकाल लिया 5000। और दूसरे दिन साधु तो सुबह चले गए, दूसरे दिन जाना हुआ तो फिर देखा पैसा है नहीं, पूछा गया तो नहीं है कहे। फिर उसको फिर वो आदमी गए, वो साधु के पास गए और देखो उसको कहे, उसको फंसाने के लिए, देखो मेरे घर में सीसीटीवी लगा है। हम्म, लगा नहीं था, लगा नहीं था, किंतु उसको पकड़ने के लिए देखो सही सही बता दो महात्मा जी। हम्म। वो डंडा लेकर के गया था वो दो आदमी। हम्म। सही घटना बता रहा हूँ, अभी तीन दो तीन साल हुआ। वो साधु भी अभी है, भगत भी है। वो गया और देखो सीसीटीवी लगा है हमारे घर में, और तुम कैसे करे वो सब उसमें आ गया। वो आदमी माफी मांगने लगा, अब सीसीटीवी में पकड़ा गया हूं कह के, अब तो झूठ नहीं बोल सकता ना। और सीसीटीवी लगा नहीं तो उसको पकड़ने के लिए कहा सीसीटीवी लगा। और वो पूरा फिर अपना बता दिए, भैया माफ कर दो भैया। वो डंडा से पीटा उसको बराबर।
जिस आश्रम में रह रहे थे वहां से निकाल दिया गया। फिर ये यही सलील धार नदिया बहे। लोभ की वृत्ति जगी, वो चला गया। और रात दिन कह रहे हैं संसार माया है, कुछ भी यहाँ रहने वाला नहीं है, सब छूट जाएगा, सब यहीं रह जाएगा। और आप बैंक बैलेंस में रखे हो, महात्मा लोग भी रखे हैं, क्या आपके साथ जाएगा क्या? नहीं। आश्रमधारी महात्मा तो उसकी सेवा में लगाता है। कोई ना कोई आते हैं आश्रमधारी, उसके पास कोई भी आते हैं तो खुद भोजन खुद तो खा रहा है, कम से कम खुद तो खा रहा है। और कोई आते हैं उसकी सेवा में लगाता है, सब्जी लेता है, फल फूल लेता है, सारी व्यवस्था करता है। और घुमक्कड़ साधु अपने लिए भी एक किलो आलू नहीं लिया है। देखिए, मैं किसी का आलोचना नहीं कर रहा हूं, किंतु जो घटना हम देखते हैं उसकी बात कह रहा हूं। अपने लिए भी एक किलो आलू नहीं लिया है और जमा करता जा रहा है, जमा करता जा रहा है, जमा करता जा रहा है। अब कई बार किसी भगत को धरा देंगे, भगत को ये दस हजार हो गया है रख लीजिए, और अपने पास रखना, किसी को बताना मत, हम्म, हम्म। ऐसा भी कह देंगे, किसी को बताना मत। और महात्मा मर गए, चुप ले, और भगत भी रख लिए, गुप ले, हम्म, हाँ। और गया साथ में नहीं गया। इकट्ठा करना, पहले सेवा सेवा। ALLAHABAD की एक बहुत बढ़िया संस्कृति है, मैं वहाँ रहा हूँ वर्षों, इसलिए और अभी भी देख रहा हूँ वहाँ की स्थिति। महात्मा लोग कोई भी प्रोग्राम वहाँ हुआ है, मतलब कोई भी मकान बना, मकान बना और कुछ हुआ, चारों तरफ से घूम के आएंगे तो पहले तो सब महात्मा घूम के आए, चार महीना घूम के आए तो एक एक दिन भंडारा करेंगे। हाँ, आए हैं तो इतने घूम के आए हैं तो कुछ मिला है तो चलो भाई सब कोई खा लो, यहाँ रह रहे थे उसका भी अधिकार है कुछ खाने पीने का। और कहीं मकान बना, हाल बना, सत्संग हाल बना, गुरुजी का रूम बना और सब संतों के संत निवास बना, हर महात्मा अपनी तरफ से जो कुछ उसके पास रहता है वहां देना चालू कर दिया। देते हैं सब, इकट्ठे नहीं कर। और इकट्ठे भी किए हैं, इकट्ठे भी किए हैं तो अपने बाद आश्रम का होगा, ये सारी व्यवस्था करके वो इकट्ठे करते हैं। और दूसरे जगह का तो हम जानते नहीं हैं, दूसरे जगह का तो जानते नहीं हैं। खास बात यहाँ पर है कि आदमी साखी कहता है संसार माया मोह है, धन दौलत छूट जाने वाला है, और बहुत सी चीज़ें सत्संग की बातें कही जाती है। काम छोड़ो, क्रोध छोड़ो, लोभ छोड़ो, मोह छोड़ो, ये सब ज्ञान की बातें बताई जाती है। और कहीं उसी में काम क्रोध लोभ मोह में खुद ही डूबा हुआ है तो साहब कहते हैं चाल चले नहीं जाए। क्यों नहीं चलता है? क्योंकि अंदर में अभी भी वो धारा बह रही है, मोह की धारा, लोभ की धारा और वासना की धारा, ये सब बह रहा है। और उसी में आदमी आकर के फिर उसका पैर ठहरता नहीं है और अपना अपराध कर बैठता है। आगे, कहंता तो बहुते मिला, गहनता मिला न कोय, सो कहंता बही जान दे, जो न गहनता होय। साहब कहते हैं कहने वाले तो बहुत मिल जाते हैं। एक जगह और KABIR साहब ने कहा है, जो मिला सो गुरु मिला, शिष्य न मिलिया कोय। जहां जाता हूं गुरु मिलते हैं, शिष्य नहीं मिलता। मतलब लेने वाला नहीं मिलता है, देने वाला ही मिलता है। किसका? सीख देने वाला। गुरु किसको कहते हैं? जो सीख देता है। गुरु किसको कहते हैं? जो सीख देता है। लेने वाला नहीं मिलता, सीख लेने वाला नहीं मिलता। हो, इसलिए तो एक दिन मैं कहा था, आज फिर कह देता हूं, किसी भी आश्रम में जाओ, किसी भी गुरु के पास जाओ तो ज्ञानचंद बन के मत जाना। हाँ, तीन चीज बन के नहीं जाना चाहिए। एक, ज्ञानचंद बन के मत जाओ। लोग ज्ञानचंद बन के जाते हैं, हाँ, खुदे ज्ञान देना चालू कर देते। और दूसरा, रायचंद बन के ना जाओ। रायचंद, हाँ, कहीं गड़बड़ी हो रही है, आपको पूछा जा रहा है, आप उसके विशेषज्ञ हैं, वो बात अलग है। और तीसरा है, हुकुमचंद बन के मत जाओ। हुकुम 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 चलाना अपना, वहां जाकर के महात्मा ये करो वो करो, हाँ ये सब लोग खाएं, अभी तक झाड़ू पोता नहीं लगाए हो, ऐसा हुक्म न दिखाओ महात्मा के ऊपर, आश्रम के ऊपर। वहां आश्रम कहा जाता है, आश्रम। आश्रम में आओ और श्रम में लग जाओ, खुद श्रम में लग जाओ। आश्रम का अर्थ होता है आश्रम, यहाँ श्रय मिलता है, आश्रय मिलता है। जहां लोगों को आश्रय मिलता है, आधार मिलता है, उसको आश्रम कहते हैं। और वहां जाकर के क्या करो? श्रम में लग जाओ, सेवा में लग जाओ, तब तो ठीक है, किंतु वहां जाकर के क्या बन गए? हुकुमचंद, हो, रायचंद, ज्ञानचंद, ऐसा ना बनो। किंतु क्या बन के जाओ? प्रेमचंद बन के जाओ। आश्रम में जाओ तो, गुरु के पास जाओ तो क्या बन के जाओ? प्रेमचंद बन के जाओ, सेवादास बन के जाओ, श्रद्धानंद बन के जाओ। हो, अब वो सब आदमी करता नहीं है। इसलिए यहाँ साहब कह रहे हैं कहने वाले बहुत मिलते हैं, थोड़े मोड़े नहीं मिलते, बहुत मिलते हैं। जिसको कुछ भी अब आ, कुछ भी पता नहीं होता वो भी कई ठो बातें अपने आप को बताएंगे। कह, कहंता तो बहुते मिला, गहनता मिला ना कोई। सो कहंता बहिदान दे, जो न गहनता होए। जो पिछली साखी है उसी का ही ये पर्यायवाची साखी है, वैसे ही ढंग का है कि कहने वाले बहुत मिलते हैं, धारण करने वाले बहुत कम होते हैं। जबकि हमको चाहिए, हमारे पास आंखें दो हैं और कान दो हैं, अब मुंह एक। तो मुंह मतलब दो बात सुनो, दो बात देखो और दो बात सुनो, किंतु एक बात कहो। मतलब चार बातें देखना और सुनना, चार बातें देख सुन करके एक बात कहो। और वहीं कहना चाहिए जहां आपका सलाह लिया जा रहा है या अपने आदमी हैं। बदो तो पंच और ना बदो तो पंच, चाहे जहां जा करके अपनी पंचायती मत दिखाओ। और यही सब लोग करने लग जाते हैं। इसलिए साहब कहते हैं, और कहते भी हैं तो वैसे उसका जीवन है तब उसका प्रभाव पड़ता है। अंदर झाड़ू दे के, अंदर जिसका झाड़ू लग चुका है, जिसके सारे विकार जल गए हैं, उनकी बातों को सुनने के लिए तो लोग जाते ही हैं। और उनकी बात को सुनोगे तब जीवन में आ, उसका प्रभाव पड़ेगा। आगे, एक एक निर्वार्ये जो निर्वारी जाए। ये बिल्कुल सरल सरल साखी है, इसलिए इस पे ज़्यादा और कहते नहीं हैं। और बस दो दिन तो बाकी है, फिर तो पूरा हो जाएगा। फिर और कभी याद करोगे कभी तो फिर से आ, करेंगे उसकी आगे की चर्चा। यहाँ तो अब आज तो हो गया, अब कल भर एक दिन बाकी है, कल भर। तो यहाँ पर साहब कहते हैं एक एक निर्वारी, एक एक करके निवारण करो। निवारण करना मतलब निर्णय करना, सुलझाना। किसी बात को एक एक करके निवारण करो, एक एक करके सुलझाओ सारे काम। और जो निर्वारी जाए, यदि तुम्हारे पास उसको निवारण करने की क्षमता है तो आपके द्वारा निवारण करने की, समाधान करने की, सुलझाने की आपके पास योग्यता है, क्षमता है, तो एक एक काम करो, एक एक काम करो।
अब एक एक साथ में सब कुछ एक एक ही बार में सारा काम हो जाएगा क्या? मान लीजिए सब कुछ एक एक करके करते हो दुनियादारी का काम। आप लोगों को जैसे बहुत बड़ा खेत है, और वो इतना बड़ा खेत है, इसको कैसे जोताई करेंगे? तो किंतु हरिया धरते हो ना, और धीरे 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 करके 4 एकड़ का प्लाट है, खेत है, तो भी हरिया में पूरा जुत जाता है। जब उसमें थरहा लगाते हो, रोपा, ते फट ले लगा देते हो क्या? नहीं, एक एक करके उसको लगाया जाता है। ये तो लगाने की बात हुई। निंदाई करते हो तब उचक उचक के करते हो कि लाइन से करते हो? लाइन से करते हो। और जब उसको लुवाई करते हैं तब निंदाई, लुवाई, गुड़ाई जितने भी होता है सब धीरे धीरे लाइन से करते हैं। साहब यहाँ कह रहे हैं वैसे ही लाइन से करो। लाइन से क्या है, कोई भी काम लाइन से करोगे तो जल्दी आपका निवारण होता है। हम लाइन से नहीं करते, सभी काम एक ही साथ करना चाहते। कैसे एक साथ हो जाएगा? नहीं हो सकता है। आप लोग सुने होंगे, एक कहानी कह देता हूं इसी बीच में। 4 आदमी था, चारों की बड़ी मित्रता थी, और चारों को चारों कहाँ गए? ये 4 आदमी कौन थे? एक ब्राह्मण था, एक राजपूत था छत्री, और एक, अ, है? एक ब्राह्मण था, एक छत्री था, और एक वैश्य था, हम्म, और एक नाई था। नाई, हम्म, नहीं नहीं, तीन आदमी थे। एक नाई, एक ब्राह्मण था, एक छत्री था ठाकुर, और एक नाई था। नाई। तीनों कहाँ गए? चलो ना तीर्थ यात्रा में तीनों निकल गए। पहले का समय था गाड़ी मोटर में, आजकल तो फटाक से पहुंच जाते हैं। पैदल जाना था, कुछ रखे थे खाने पीने का, और बहुत दूर चले गए, उसके खाने पीने का सब खलास हो गया। खलास हो गया तो आगे देखते हैं ठंडी का समय था, एक के आदमी के खेत में मटर लगा था, मटर बढ़िया, और सबको देखा और बिल्कुल उन लोगों के मन में हो गया और मटर खाना चाहिए। बैठ गए खेत में मटर खाने के लिए और खाना चालू किया, खाना चालू किया। इतने में वो खेत वाला आ गया। खेत वाला देखता है कि तीनों तीनों जवान जवान हैं, आ इसको मैं कुछ कहूं तो यही लोग मेरे मुझे पछाड़ देंगे। हाँ, तब वो लोग कहे कि अरे भैया कहाँ से आए हो, बातचीत हुई, हम लोग तीर्थ यात्रा जा रहे हैं भाई, भूख लगी तो खा रहे हैं। नहीं बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया, खाओ, ये मेरा ही खेत है, हमारा तो धर्म है सेवा करने का, कोई बात नहीं, खाइए खाइए। किंतु अब उसमें फिर देखा कौन कौन हो तुम लोग, पूछा तो एक ने अपना परिचय दिया, मैं गांव का ब्राह्मण हूँ, पंडित हूँ। दूसरा कहे मैं गांव का राजपूत हूँ, अच्छा, और तीसरे कहे मैं नाई हूँ, नाई। तब वो जो खेत वाला था, ठीक है, ब्राह्मण तो देवता है, ब्राह्मण देवता है, वो मेरे खेत में खा रहा है तो खा रहा है, और ये तो क्षत्रिय है बेचारा, देश का रक्षा करता है, ये भी खा रहा है तो कोई तकलीफ नहीं, तुम नाई हो करके कैसे मेरे खेत का खा रहे हो? मारा उसको डंडा, तुम यहां से भगो, और उसको निकाल दिया। जब वो बहुत दूर चले गए, उसके बाद फिर लौट करके आता है, अब फिर दूसरा काम करता है। अब वो क्या काम करता है, देखो ये ब्राह्मण देवता है, ये ब्राह्मण, तुम क्षत्रिय हो, दूसरे की रक्षा करना चाहिए, आकर के मेरे यहां बर्बादी कर रहे हो। हाँ। उसको डंडा मारा, उसको निकाला। अब ब्राह्मण कह रहा है अच्छा है अच्छा है, मार मार साले को, उसको और गाली दे करके निकलवा दी। जब वो भी दूर चला गया, अब ब्राह्मण ऊपर आया, बड़े ब्राह्मण बनते हो, बड़े उपदेशक बनते हो, और उपदेशक करके चोरी करके खा रहे हो, मांग नहीं सकते थे। अब ब्राह्मण के ऊपर फिर अब डंडा मारा, वो भी भगाया। एक ही साथ तीनों को भगाते तो भगा पाते क्या? नहीं। कैसे भगाया फिर उसको? एक एक करके भगा दिया। इसी प्रकार से हमारे जीवन में बहुत से, जिंदगी में बहुत से खराबीपना है, गलत गलत आदतें हैं। इकट्ठा आपको मुक्ति हो जाएगी ऐसे कहोगे कभी नहीं होता है भैया, इकट्ठा मुक्ति। और झूठ बोलने की आदत है तो पहले झूठ बोलने की आदत छोड़ो, एक एक करके निवारण करो, एक एक करके। झूठ बोलने में कम से कम कसम खा लो कि जो पहले शुरुआत तो करो, जो आज 24 घंटा चाहे जैसा हो जाए, चाहे जैसे परिस्थिति आ जाए, मैं झूठ बोलूंगा नहीं। जैसे उपवास के लिए नहीं करते हैं, उपवास का, उपवास के लिए चाहे जो हो जाए, आज जन्माष्टमी है कि आज रामनवमी है कि आज नवमी है कि आज वो क्या नाम या एकादशी है, और आदमी सचमुच नहीं खाते हैं भाई। अरे भीष्म एकादशी के दिन तो बिल्कुल पानी भी नहीं पीते हैं, निर्जला उपवास रहते हैं, इतना हिम्मत करते हैं। ये तो उपवास के लिए हुआ। ऐसे ही अब उपवास रहो आज 24 घंटा चाहे जो हो जाए, मैं झूठ बोलूंगा नहीं। फिर दूसरे दिन सोचो आज चाहे जैसा हो जाए मैं घर में किसी के लिए क्रोध करूंगा नहीं। फिर तीसरे दिन सोचो कि आज चाहे जैसा हो जाए मेरे जीवन में वासना नहीं उठेगी।
धीरे धीरे करके, धीरे धीरे रे मना धीरे से सब कुछ होए, माली सींचे सौ घड़ा ऋतु आवे फल होए। धीरे धीरे सारे काम होते हैं, एक साथ नहीं होता। धीरे धीरे उसको हम निवारण करने के लिए सोचेंगे। ये बीजक भी याद करना है तो पूरे बीजक को एक ही साथ फल लोगे क्या एक ही घंटा में? नहीं। आज एक साखी करो, कल दो साखी करो। देखो ना 19 दिन में कितने साखी हो गई। और यही अभी चलता रहे 4 महीने तो पूरा बीजक खलास हो जाएगा। किंतु धीरे धीरे होता है, एक एक करके होता है। जिंदगी में भी ऐसे एक एक करके अपना काम करो। अब एक एक करके नहीं करोगे तो कुछ मिलने वाला। दो मुख का बोलना घना तमाचा खाए। अब यहां बोलने की बात कहे हैं साहब। मुझे लगता है कि KABIR साहब के पास कोई महाबतंगड़ी आदमी गया होगा, जो मुमुक्षु नहीं है, वो क्या है, जिज्ञासु है, अब महालफाड़ू KABIR साहब के पास गए होंगे, क्योंकि KABIR साहब किसी कोई सामने है तभी तो बोलता है। तो उसको कह रहे हैं, तो पहले ये प्रश्न किया, फिर वो प्रश्न किया, हर प्रश्न को थोड़ा थोड़ा साहब जवाब देते थे, बीच में छोड़ के फिर दूसरा प्रश्न। ऐसे बहुत लोग आते हैं बकवासी, आप लोगों को अनुभव नहीं है, हम लोगों को तो अनुभव रहता है। कई लोग आ जाएंगे, आधी बात इधर अभी अभी पूरा हुआ चले, फिर दूसरी बात छेड़ देंगे, फिर तीसरी बात छेड़ देंगे। अब वो बात छेड़ते हैं। आप लोग आजकल वो टीवी में डिबेट देखते होंगे, डिबेट टीवी में पत्रकार लोग कई लोगों को, हर पार्टी के आदमी को इकट्ठा कर लेते हैं। अब वो आदमी कुछ पूछ रहा है, वो दूसरा ही अपना कर रहा है, जो उसको जवाब देना चाहिए वो जवाब नहीं देता है, दूसरे ढंग से जवाब देना चालू कर देता है। तो एक एक करके वो बेचारा जो एंकर है वो कह रहे हैं एक एक करके बताओ, एक एक करके, सब कुछ सब बोलेंगे तो कैसे सुनोगे, नहीं सुन सकते। यहां साहब कहते हैं KABIR साहब के पास कोई जिज्ञासु आया होगा और आ करके वो कुछ प्रश्न किया होगा, और प्रश्न को आधी छोड़ करके फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, प्रश्न पर प्रश्न करते जा रहे हैं और समाधान किसी का सुनना चाहता नहीं है। साहब कहते हैं देखो भाई एक एक करके निवारण करो, और दो तरह से बोलोगे तो घना तमाचा, KABIR साहब भी तमाचा मारने के लिए तैयार है, याद रखिए, तमाचा पड़ेगा। अब संत तो किसी को मारते नहीं है भाई, अब KABIR साहब आदमी भला किसी को मारेंगे, किंतु प्रकृति के द्वारा और द्वारा सचमुच तमाचा पड़ता है, समय आता है तब पता चलता है। दो तरह के आदमी करते हैं, दो मुख का बोलना, साहब कहते हैं दो तरह से बातें करना, वो तमाचा खाता है। कभी कहता है दिल में बैठा है वही भगवान है, कैसे दो तरह से करते हैं। कभी कहता है आत्मा ही परमात्मा है, और फिर खोजने के लिए भी निकल जाता है। आत्मा कहाँ है? तेरे दिल में है। दिल से बाहर आत्मा तो रहते नहीं है, फिर कहाँ खोजने के लिए जा रहे हो परमात्मा को? फिर मोको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में। आत्मा जब अंदर है तो फिर खोजने की क्या जरूरत है? दो तरह के हो गया कि नहीं? अंदर है तो अंदर खोजो, अब बाहर मानते हो तो बाहर भटकते रहो, कभी आपको शांति मिलने वाली नहीं। कोई भी बात है, अब वो कभी उसको संतोष मिल ही नहीं सकता है। जैसे कोई यहां से आदमी ये भैंसा जाना चाहे, भैंसा, और कहां तक जाए, ये जो आ, चोर भट्टी है वहां तक जाए और फिर आ जाए वापिस, फिर थोड़ी देर के बाद फिर जाए और फिर आ जाए वापिस। साहब कहते हैं आप आज की ही बात नहीं, पूरी जिंदगी जाओ और आओ, जाओ और आओ, इतने दूर से बीच से लौट जाओगे तो कभी भैंसा पहुंच पाओगे नहीं। यही दशा हमारी है, यही दशा हमारी। कभी इधर सोचते हैं, कभी उधर सोचते हैं, दोनों सोचने वाला काम नहीं कर सकते। एक ही तरीके से काम सोचो तब तुम्हारा काम होगा। अब आगे KABIR साहब के पास एक जिज्ञासु जाता है। आगे दो साखी बहुत महत्वपूर्ण है। आज साहेब नहीं आए अभी तक, आ, मेरा समय तो पूरा हो चुका है, फिर भी चलो कोई बात नहीं, ज्ञान की चर्चा ही तो करना है, चर्चा ही तो करना है। एक जिज्ञासु KABIR साहब के पास आ करके प्रश्न करते हैं। प्रश्न क्या करते हैं? KABIR साहब जी किसके पास बैठना चाहिए, किनके पास बैठना चाहिए, किनकी संगत करनी चाहिए। और दूसरा प्रश्न करता है साहेब जी किसकी संगत नहीं करनी चाहिए, किसके पास नहीं बैठना चाहिए। ये दो प्रश्न हैं। एक तो किसकी संगत करनी चाहिए और दूसरा प्रश्न है किसकी संगत नहीं करनी चाहिए। ये दो साखी है, दोनों के लिए एक एक साखी है। पहली साखी है कि किसके पास बैठना चाहिए। अब इसका साहेब का बहुत सुंदर इसका उत्तर है, जिभ्या के रे बंद दे बहु बोलन निर्वार, पारखी से संग करू गुरुमुख शब्द विचार। जिभ्या केरे बंद दे, पूरे बीजक में केरे केरी केरा ऐसा शब्द आया है।
कई जगह आया है। इसका अर्थ क्या होता है? हिंदी में जैसे का के की ऐसा पढ़ते हैं ना व्याकरण में, का के की संबंधवाचक ये है ये। उसी को यहां साहेब कहते हैं केरा केरी केरे, ऐसा शब्द आया है। यहां पर जिभ्या केरे बंद दे, जिसने अपने जिभ्या को बंद किया है। क्या? बहुबोलन निर्वार, बहुत नहीं बोलता है, अनाप शनाप कुछ भी बोलता नहीं। अब यही बोलने में सबसे ज्यादा हम गलती किसमें करते हैं? बोल करके। सबसे ज्यादा गलती इसी में होती है, बोलने में। कहीं मजाक बोलेंगे, कहीं और कुछ बोलेंगे। और जीभ में क्या, जीभ ना हो तो बोल भी नहीं सकते। और जीभ में हड्डी है नहीं, किंतु वैसे ऐसे बोलेगा तो कईयों के हड्डी तोड़वा देगा। हाँ, ये जीभ ऐसा है, इसमें हड्डी तो नहीं है, किंतु ऐसी ऐसी बातें कर देगा, लोगों की हड्डी तोड़वा देता है, हड्डी तोड़वा देता है। ये जीभ का बड़ा विचित्रता है। साहब यहाँ कहते हैं जिन्होंने अपने जीभ को संयम में रखा है, मतलब खाने पीने में। जीभ का, जीभ का दो काम है, एक तो बोलता है और एक खाता है। जो अनाप शनाप नहीं खाता है, अनाप शनाप खाता पीता, क्योंकि आगे बहु बोलन निर्वार है, तो दोनों अर्थ आप कर सकते हैं। एक अर्थ तो यह है कि जो बोलने में संयम है, बहुत बोलता नहीं है, अपने जिह्वा केरे, अपने जीभ को बंद रखा है, मौन धारण किया हुआ, अनाप शनाप बोलता नहीं। और दूसरा अर्थ क्या हुआ, जिन्होंने अपने जिह्वा को, स्वाद को अपने वश में रखा है और गलत बातें नहीं बोलता है। दोनों जीभ का दो काम है ना, जीभ का दो काम है, रस भी लेना और बोलना भी, तो दोनों अर्थ कर सकते हो और उसमें अर्थ में कोई गड़बड़ी नहीं है। यहां पर पहला अर्थ है जिह्वा केरे बंद दे, मतलब जिह्वा को अपने वश में रखा है, बंद रखा है। खाने में संयम, और खाने में संयम जितना अनाप शनाप आदमी खाता है उतना और कोई प्राणी खाता नहीं। मांस भी खाएगा, मछली भी खाएगा, बकरा भी खाएगा, भेड़ा भी खाएगा, मुर्गी भी खा जाएगा, सुअर भी खा जाएगा। और ये चाइना के लोग तो, तो अरे उसका जब वीडियो देखो, आजकल अब मीडिया का जमाना है, यूट्यूब वगैरह में, अरे सांप को, बिल्ली को, मछली को, क्या ऐसी ऐसी चीज को खाता है, ये गंगेरवा को।
गंगेरवा ये सब, ये बांदा वांदा छिपकली विपकली सब कुछ नहीं बचाते हो, पता नहीं कैसे राक्षस है आदमी खाने में। और चलो कुछ अच्छे भी हैं, बढ़िया घर के हैं, भगत घर के हैं। अरे तंबाकू को खाते हो यार, तंबाकू को दुनिया का और कोई प्राणी तंबाकू खाता है? कोई नहीं खाता। यही तो ठीक बूढ़ा उतरा नहीं, आज चालू वहीं से हुआ है ना। हो, आज का प्रसंग वहीं से चालू हुआ। निकट आकर के भी डूब गए, खाने पीने में भी कुछ भी संयम नहीं, विचित्र खा पी रहे हो। और आदमी, एक चीज मैं कह दूं, खाने के प्रसंग आया है तो, आदमी शुद्ध शाकाहारी है, शुद्ध शाकाहारी। आदमी के पास देखें, जन्म से, स्वभाव से, प्रकृति की ओर से शुद्ध शाकाहारी। मांसाहारी और शाकाहारी का कुछ लक्षण है। लक्षण क्या है? पहले दांत से देखो। जो मांसाहारी पशु होगा उसके चार दांत नुकीले रहते, चार दांत ऐसे ऐसे। आप कुत्ता की देख लो, बिल्ली का देख लो, आजकल तो अब वीडियो वगैरह में शेर भालू का भी देख सकते हो, जूघर में जाकर के भी देख सकते हो, हैं? उसके चार दांत उसी में तो दबोचते हैं। और आदमी का दांत एकदम लाइन से बिल्कुल रखा गया। पशु का जो मांसाहारी पशु है उसके दांत जन्म से रहता है, बीच में टूटता नहीं है। और शाकाहारी प्राणी का दो बार दांत आते हैं। आप लोग गाय बैल का कैसे उम्र देखते हो? के साल के है गाय बैल का? दांत से देखते हो कि पैर से देखते हो? दांत से देखते हो ना, क्योंकि कितने दांत कह कह के उसी से उम्र अंदाज लगाते हैं। ओ, बड़े होशियार हैं भैया आप लोग भी, सब जानते हैं पशु कैसा कितने दिन का। वो डॉक्टर को पूछने की जरूरत नहीं, वो दांते देख के बता देंगे। क्यों? शाकाहारी जितने प्राणी हैं, जितने प्राणी शाकाहारी, वो सबका दांत दो बार आता है, चाहे गाय का कहो, बैल का कहो, भैंस का कहो, गधा का कहो, घोड़ा का कहो, दो बार दांत आते। और आदमी का, आदमी का भी दो बार आता है। और पूरी उम्र कहीं हो गई तो वो भी दांत चला जाता है, दो बार आता है तो भी नहीं रहता, कई बार मरते दम तक रहता नहीं। इसलिए कोई गाय बैल बुढ़ा हो गया कैसे जानोगे? वही दांत से ही जानते हो ना, ये तो दांत चला गया है, बुढ़ा हो गया है। ये शाकाहारी प्राणी का दांत में अंतर है। दूसरा, देखने की दृष्टि में जो मांसाहारी प्राणी है उसके आंख बड़े तेज होते हैं, अंधेरे में भी देख लेते हैं, और ज्यादातर अंधेरे में ही शिकार करता है। तो इसका मतलब ये मत समझ जाना मांस खाने से आंख की ज्योति बढ़ेगी, वो नहीं बढ़ने वाली है। हम्म।
वो प्रकृति की ओर से है। वैसे प्रकृति की ओर से ये आंख का लक्षण हो गया, दांत का लक्षण हो गया, अजीब का, पानी पीने का ढंग। मांसाहारी जितने प्राणी हैं जीभ से पीता है। कुकुर को भी देख लो, बिल्ली को भी देख लो, आजकल वो सब टीवी में जा करके वो शेर भाग कैसे पी रहे हैं जीभ से ही। और जितने शाकाहारी प्राणी हैं ओठ लगा करके पीता है, ओठ से। जब तक गाय बैले सबको देख लीजिए, ओठ लगा करके ही पानी पीता है। ये पानी पीने का ढंग है। जन्म से उसमें अंतर है भाई, जन्म से अंतर है। तो आदमी क्या हुआ? शुद्ध शाकाहारी प्राणी। सूरत में जब मैं था तो एक भाई आए और कहे कि आजकल जो पढ़ता है वही पकड़ लेता है ना। शुरू में वो कहे देखो विदेश में, विदेश में रहना होगा तो उसको शराब और मांस तो खाना पड़ेगा। वैसे वैज्ञानिक लोग कह दें, वैज्ञानिक लोग हैं, विज्ञान की बात कहो तो ठीक है, और सोशल की बात कहते हो, सामाजिक बात कहते हो तो गलत हो जाती है। सामाजिक बात समाजशास्त्री करेगा, वैज्ञानिक करेंगे तो गड़बड़ हो जाता है। अब वो वैज्ञानिक लोग के नहीं, बड़े बड़े डॉक्टर लोग कहते हैं कि विदेश में रहना है तो शराब और मांस खाना पड़ेगा, तब गर्मी बनी रहेगी, नहीं तो आप जी नहीं सकेंगे। मैंने उसको पूछा, अच्छा ये बताइए वहां गाय रहती है कि नहीं, विदेश में भी गाय होती है कि नहीं? अरे तब क्या समझ गए, समझ गए, समझ गए। विदेश में भी चाहे जितने ठंडी जगह हो, वहां भी आदमी शुद्ध शाकाहारी बन करके रह सकता है। जब गाय रह सकती है, बैल रह सकता है, बैल कभी मांस खाएगा क्या? अमेरिका में ठंडी पड़ती है तो वहां के गाय बैल का मांस खाता है क्या? नहीं। तो आदमी क्यों नहीं खा, आदमी क्यों खाता है? अपने जीभ वश। कहें KABIR जिभ्या के लंपट, KABIR साहब ने कहा जो जिभ्या के लंपटी है वो लंपट है, यही विधि प्राणी नरक परे, नरक में जाने का रास्ता। इसलिए खान पान में बड़ा सुधार करो। खान पान में भगत के लड़का भी तंबाकू बीड़ी सिगरेट, भगत भी पचास साल से भक्ति करते आ रहे हैं, खाना चालू कर दिए, छोड़ो भैया छोड़ो। एक एक निर्वार्य, जैसे निवारण करोगे धीरे धीरे सब छूट जाएगा। यहां पर है जिभ्या केरे बंद दे, जो जिभ्या के खान पान में शुद्धता है, बंद रखता है, संयम रखता है। या यहां पर है बहु बोलन निर्वार, या जो बोलने में संयमी पुरुष है उसके पास जाओ। पारखी से संग करू, पारखी की संगत करो। अब वही बात आजकल के हमारे महात्मा लोग हैं, महंत लोग, महात्मा लोग नहीं कहते, जो महंत लोग हैं वो लोग कहेंगे ए, पारखी के पास ना बैठो, पारखी के पास मत बैठो। और मेरे आदि सदगुरु KABIR साहब निर्देश दे रहे हैं, हे पारखी के पास बैठो। तो आप KABIR पंथी हैं कि महंत पंथी हैं? क्या है? KABIR की बात सुनते हैं कि महंत की बात सुनते हैं? अपने घर से तो मैं नहीं कह रहा हूं, वही बातें आपके बीच में चर्चा हो रही है जो मेरे आदि सदगुरु KABIR साहब ने कहा है। किसके पास बैठना चाहिए? पारखी के पास। देखिए इसमें पारखी में कोई इधर उधर शब्द नहीं जोड़ा गया है। पारखी की संगत करो और गुरुमुख शब्द विचार। गुरु के मुख से भी शब्द निकला है तो उस पर भी विचार करो, मतलब खुद पारखी बनो, विवेकी बनो। ये काम हम करते नहीं हैं। गुरु के मुख से भी निकला हुआ है जो शब्द है, एक एक बात पर विचार करो तब तुम्हारा कल्याण होगा। और वो काम हम करते नहीं हैं। तो इसलिए KABIR साहब की बात को सुनो। जो अपने धंधा रूप में अपना, अपना स्वार्थ सिद्ध करना चाहते हैं, ऐसे लोगों की बात को सुनोगे तो फंस जाओगे। तो किसकी संगत करनी चाहिए? प्रश्न क्या था? जिज्ञासु का प्रश्न क्या था KABIR साहब के पास? हे गुरुदेव, हमको बताइए कि किसकी संगत में बैठनी चाहिए। तो KABIR साहब क्या उत्तर दिए हैं? जो अपने जिह्वा को वश में रखा है, एक। जो गलत बातें बोलता नहीं है, दो। तीसरा, जो बड़बड़ाता नहीं है, गाली गलौज कुछ भी कहता नहीं। आगे आएगा वो कैसे गाली गलौज देते हैं, आगे की साखी है इसके बाद वाली। और पारखी की संगत में करो और जो कुछ भी सुनो, देखो, समझो, उस पर चिंतन करो। क्या करो? गुरुमुख शब्द विचार। गुरु के मुख से भी जो शब्द निकला है उस पर भी विचार करो और जो धारण करने लायक है उस बात को रखो। अब दूसरा प्रश्न क्या था? किसके पास नहीं बैठना चाहिए गुरुदेव? बैठने की बात तो आपने कह दी, अब ये भी बता दीजिए किसके पास नहीं बैठना चाहिए। आगे की साखी देखिए, तिरासी नंबर की साखी। जाके जिभ्या बंद नहीं, हृदया नहीं साच, और ताके संग न लागिए, घाले बटिया मांझ। आगे क्या था? जो जिभ्या को वश में रखा है। और यहां क्या है? जिसका जिभ्या बंदे नहीं है और हृदय भी सच्चा नहीं है। कई बार मजाक मजाक में बोल दे, ऐसे नहीं, हृदय में भी उसके अंदर में कपट है।
हृदय भी बहुत क्रूरता से भरा हुआ है। हृदय में भी काम क्रोध लोभ महा कपटीपना जो जिसको कहा गया है, हृदय ना ही साच, मतलब हृदय में भी कोई सच्चाई नहीं है, उसका दिल बहुत खराब है। जिसका दिल खराब हो और जिसका जीभ खराब हो, दोनों साहेब कहते हैं जिसका जीभ खराब हो खाने पीने में भी खराबी हो और बोलने चालने में भी खराबी हो, और जिसका दिल खराब हो, जिसका सोच खराब हो, जिसके, अ, जीने का ढंग ही खराब हो, जिसका चिंतन खराब हो, जिसका विचार खराब हो, ताके संग न लागिए। ऐसे लोगों की संगत मत करो। अब वो चाहे कोई भी हो, चाहे अपने घर के आदमी हो, चाहे कोई महंत हो, चाहे कोई आचार्य हो, चाहे कोई और देवी देवता को मानने वाले महात्मा हो, या आपके गली का आदमी हो, या पड़ोस का आदमी हो, चाहे जो भी आदमी, चाहे उसका जितना बड़ा नाम होता हो, यदि ये दो चीजें उसके पास है, जिसका दिल साफ ना हो और जिसका जबान साफ ना हो, जिसका करनी साफ ना हो, साहेब कहते हैं ताके संग न लागी। ऐसे लोगों की संगत में मत बैठो। क्यों मत बैठो? घाले बटिया मांझ, बटिया मांझ, बटिया मतलब होता है रास्ता, हम्म, बाटे, बाटे जिसको कहते हैं। अब मांझ मतलब होता है बीच रास्ता में अधूरा छोड़ देगा वो, तो बीच में ही छोड़ देगा, ना इधर का रहोगे ना उधर का रहोगे। कहीं आपको एक, कहीं एक जगह ले जाए तो ठीक है, आपको बीच में फंसा करके छोड़ देगा, ना घर का रखेगा ना घाट का रखेगा। धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का। ऐसी स्थिति में फंसा करके आपको रख देगा कौन? जिसका जीभ साफ नहीं है और जिसका दिल साफ नहीं है। और किसके पास बैठना चाहिए? जिसका दिल सुंदर है, जिसका विचार सुंदर है, जो वाणी पर संयम करता है, जीभ पर संयम करता है, और जो पारखी है, विवेकी है, बड़ा समझदार है। अब पारखी का मर्द ये नहीं समझ लेना कि बुरहानपुर, ALLAHABAD, अयोध्या, बाराबंकी यही पारखी है, ऐसा नहीं। पारखी मतलब विवेकी, समझदार, सज्जन व्यक्ति, बड़े ज्ञानी व्यक्ति। ऐसे लोगों के पास में बैठोगे तो तेरा कल्याण होगा, और गलत आदमी के बीच में बैठोगे तो तेरा नुकसान होगा। इसी क्रम में एक छोटी सी एक और साखी है। प्राणी तो जिभ्यादिगा छिन छिन बोल कुबोल।
मन के घाले भरमत फिरे कालहि देत हिंडोल। प्राणी, जो प्राणी का अर्थ है यहाँ पर पशु पक्षी तो बोलता नहीं है, बोलता कौन है यहाँ पर? प्राणी का अर्थ है इंसान, आदमी। आदमी तो जिह्वा में डिग गया है। कैसे डिगा है? छिन छिन बोल कुबोल, क्षण क्षण गाली गलोज, यही तो बोल कुबोल है। गाली गलोज रे बे ते, ऐसे ऐसे गाली दे देकर खुदे पीढ़ा सामने रखा है, खुदे हपट रहा है और खुद उसको गाली दे, ये रोग है ही कर पड़े है। अब खुदे उठ के थोड़े चला जाएगा पीढ़ा, आपने ही रखा है, अब आप ही गाली दे रहे हो तो किसको पड़ा? खुद को ही पड़ा। कई लोग तो वैसे हैं, अपने ही लड़के को गाली देते हैं, हरामजादा। तो हरामी कौन हुआ? खुदे हुए कि नहीं हुए? हा? अरे सुअर के औलाद, अब अपने बच्चे को सुअर की औलाद कह रहे हो, तब कौन हुआ? सुअर कौन बना? खुद बने कि नहीं बने? इतना विवेक खो देता है आदमी, छिन छिन बोल कुबोल। ये तीन साखी में साहब ने ये रखा कि कैसे बोलना चाहिए, वाणी पर संयम रखना चाहिए और कैसे दिल को साफ रखना चाहिए, तब आपका कल्याण होगा। और मन के घाले भरमत फिरे कालहि देत हिंडोल, जो मन के वशीभूत होकर के भ्रम रहे हैं यहाँ वहाँ जहाँ तहाँ, मत पूछो कहाँ कहाँ भरम रहा है। साहब कहते हैं काल के हिंडोला में तुमको झूलना पड़ेगा। काल का हिंडोला हो, कल्पनाओं के हिंडो। काल मतलब कल्पना। देखिए बीजक में काल का तीन अर्थ है। काल मतलब समय, काल मतलब मौत, और काल मतलब कल्पना, और काल मतलब जो आपको फंसा दे। हो, काल मतलब जो आपको फंसा करके रखे, ये सब काल है। तो उसी के हिंडोला में ये जीव भटक रहा है और अपने जीवन को बर्बाद कर रहा है। आज इतना ही रखते हैं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं पर अब, आ, विराम लेता हूँ और।